मुरादाबाद के मिलक काकर खेडा गाउं में पुराने विवाद के चलते दबंगों ने दमपत्ती और उनके बेटे को घर में घुसकर जम कर मारा पीटा शोर सराबा होने पर पहुचे ग्रामीडों ने किसी तरह उने बचाया इसके बाद पीड़िद भोजपुरताने पहुचे और दबंगों के खिलाब तहरीर दी कायलों को उपचारेतू मुरादाबाद के जिलासपताल में भरती कराये गया है जहां एक की हालत गंभीर बनी हुई है परिजनों के मताबिक उनका गाउं के ही साबिर आदी से विवाद चल रहा है अश्रफ अली गाउं में चल रही राम लीला देखने गया था तब ही साबिर वसीम हबीब चोटे खान आदी मिलकर उसे पीटने लगे अश्रफ अली किसी तरह वहां से जान बचा कर भागा और अपने घर में घुज गया आरोप है कि हमलावर भी उसके पीछे आ गए और जबरन उसके घर में घुज कर पीटने लगे बेटे को बिटता देख अश्रफ अली के माता पिता ने बीच बचाव करने का प्रयास किया तब हमलावरों ने उन्हें भी बुरी तरह से मार पीट कर घायल कर दिया हंगानमा होने पर ग्रामीर मौके पर पहुचे और दमपती तदा उनके बेटे को उनके चंगुल से आजाद कराया इसके बाद घायल भुज बुर्दाने बचे और पुलिस को हमलावरों खिलाफ नामजद तहरीर दी पुलिस ने घायलों का जिला स्पताल में उपचार एवं मेडिकल हेतु भरती कराया जहों डॉक्टर ने एक की हालत गंबीर बताई है